हेलो दोस्तों, मैं हूं सुरेंद्र कुमार, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल A Pair Of Knowledge में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे गणित कक्षा 10, जिसमें हम सॉल्व कर रहे हैं प्रश्नावली 3.1, जिसमें हम पढ़ रहे हैं चैप्टर 3, जिसका नाम है pair of linear equations in two variables, जिसे हिंदी में हम कहते हैं दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। इसमें हम दोस्तों सवाल नंबर 1 और 2 को सॉल्व कर चुके हैं। उस, उन वीडियो के लिंक जो है दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, अगर वहाँ से देखना चाहे तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। जिसमें कि समीकरण इ-, क्वेश्चन नंबर हमारा एक ये है, ठीक है, जिसका नाम है क्वेश्चन नंबर 1, प्रश्न 1, निम्न समीकरणों के निकाय को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए यदि हल संभव है। मतलब दोस्तों जो जिस समीकरणों को हम प्रतिस्थापन विधि द्वारा हल करेंगे, अब उसे हल करने के बाद उसका हल संभव है या नहीं है, इसे हम हल करने के बाद ही पता करेंगे, ठीक है। प्रश्न नंबर 1 में लगभग 6 सवाल दिए गए हैं और छठवां सवाल को हमें सॉल्व करना है दोस्तों, जिस, जिसमें हमने दोस्तों 2 सवालों को सॉल्व कर चुके हैं। इसमें हम नंबर 3 को सॉल्व करेंगे, ठीक। नंबर तीसरा हमारा कौन सा सवाल है, यहाँ पे देखेंगे। समीकरण 1 है two x minus seven Y बराबर ग्यारह, ठीक है। ये हमारा क्या है, समीकरण नंबर 1 है, समीकरण नंबर 1 है, ठीक। उसी तरह से दूसरा वाला हमारा समीकरण है हमारा कौन सा, सिक्स एक्स माइनस इक्कीस वाई बराबर तैंतीस, ये हमारा क्या है, समीकरण नंबर 2 है, समीकरण नंबर 2 है, ठीक। अब इन्हीं दोनों समीकरणों को हमें क्या करना है दोस्तों, प्रतिस्थापन विधि द्वारा हल करना है, जिस तरह से हमने सवाल नंबर 1 और 2 को सॉल्व किया था, ठीक है। तो चलिए सवाल को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे लिखेंगे समीकरण 1 से, समीकरण 1 से स्टार्ट करते हैं दोस्तों, जिस तरह से हमने पहले देखा। समीकरण 1 हमारा ये है, ये वाला हमारा समीकरण नंबर 1 है। सबसे पहले इसे हम लेंगे टू एक्स माइनस सेवन वाई बराबर ग्यारह। अब इसे हम पक्षांतर कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पे x का मान निकालेंगे तो टू एक्स बराबर ग्यारह, उसके बाद इस माइनस सात को बराबर के इस तरफ लेके जाएंगे तो प्लस हो जाएगा, प्लस कितना हो जाएगा सात वाई। अब यहाँ पे टू और एक्स को दोस्तों हम दो और एक्स के बीच में गुणा का निशान है, अगर हम इससे बराबर किस तरफ जाएंगे तो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। तो x बराबर क्या हो जाएगा हमारा ग्यारह प्लस सात वाई के बटे के बटे कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब ये हमारा क्या हो गया, एक समीकरण नंबर तीन हो गया, इसे मान लेंगे समीकरण नंबर तीन, ठीक। तो चलिए देखते हैं, x का मान हम ये रख के सॉल्व करेंगे, ठीक, x का मान हम ये रख के सॉल्व करेंगे। अब यहाँ यहाँ पे हम देखेंगे, इसमें रखेंगे इस तरफ से, यहाँ पे लाइन खींच रहे हैं दोस्तों ताकि कंफ्यूजन ना हो। अब यहाँ पे लिखेंगे x का मान समीकरण समीकरण दो में रखने पर, दो में रखने पर। अब समीकरण नंबर हमारा दो कौन सा है, ये वाला समीकरण नंबर दो है, तो लिखेंगे पहले सिक्स एक्स माइनस इक्कीस वाई बराबर तैंतीस। अब इसमें हम इस एक्स का मान रखेंगे दोस्तों, इस वाले एक्स का मान इसमें रखेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे सिक्स एक्स का मान कितना हमें ग्यारह प्लस सात वाई बटे दो रखना है, तो ठीक है, कोष्टक में लिखेंगे ग्यारह प्लस सात वाई के बटे दो कोष्टक बंद। उसके बाद माइनस माइनस इक्कीस वाई है, इक्कीस वाई बराबर कितना हो जाएगा तैंतीस, ठीक है। अब इसको कटा देंगे हम, ठीक है, कितना दो एक कम दो, दो तीन छः। अब इस तीन का इसके अंदर गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन का ग्यारह में गुणा करेंगे तो ग्यारह तीन तैंतीस, प्लस है अंदर तो प्लस सात का तीन में गुणा करेंगे सात त्रिक इक्कीस वाई, उसके बाद ये माइनस है हमारा, माइनस इक्कीस वाई बराबर तैंतीस, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे दोस्तों इक्कीस वाई माइनस इक्कीस वाई बराबर अंकी गुणांक एक तरफ बीजी गुणांक एक तरफ तैंतीस, और ये प्लस का तैंतीस है हमारा, इसे हम इस तरफ ले जाएंगे तो माइनस तैंतीस हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हमें क्या प्राप्त हो रहा है, प्लस इक्कीस से माइनस इक्कीस कट जाएगा, उसके बाद प्लस तैंतीस से माइनस तैंतीस कट जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ गया जीरो बराबर जीरो। अगर दोस्तों समीकरण सॉल्व करते समय इस तरह की सिचुएशन आए, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है दोस्तों कि अतः कथन असत्य है, इसलिए दिए गए रैखिक समीकरण के अनंत हल होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस तरह के सॉल्व में लिखेंगे नोट्स में एक, अतः।
अतः कथन असत्य है, कथन असत्य है, इसलिए इसलिए दिए गए रैखिक समीकरण रैखिक समीकरण के अनंत हल होंगे। ऐसा क्यों है दोस्तों? क्योंकि ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ पे सब संख्याएं कट गई हैं। माइनस यहाँ पे इक्कीस वाई और माइनस इक्कीस वाई से कट गया और तैंतीस, उसके बाद तैंतीस से कट गया। तो इसमें अगर किसी भी प्रकार का डाउट है दोस्तों तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले हम यहाँ पे दोस्तों इस इस साल को सॉल्व कर लिए, इस सवाल को सॉल्व कर लिए हैं, थोड़ा एक बार फिर से देख लेते हैं। प्रश्नावली 3.1 का तीसरा वाला सवाल है, क्वेश्चन नंबर पहले का ही तीसरा सवाल है, जिसमें हमने आ, सवाल नंबर है कि निम्न समीकरणों के निकाय को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए और यदि हल संभव है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने समीकरण नंबर क्या लिया, एक लिया। इसका पहले दोस्तों हम कलर बदल लेते हैं थोड़ा, उसके बाद तो आपको समझाने में इजी रहेगा थोड़ा। तो यहाँ पे दोस्त, दोस्तों यहाँ हमने देखा कि समीकरण एक को लिया हमने two x minus seven y बराबर ग्यारह है, जिसे हमने समीकरण एक माना। ठीक है, और उसके बाद समीकरण दो को लिया यहाँ पे सिक्स एक्स माइनस इक्कीस वाई बराबर तैंतीस, ये समीकरण हमने कितना माना, दो माना। ठीक है, अब समीकरण एक से हमने two x minus seven y बराबर ग्यारह, समीकरण एक है हमारा ये। उसके बाद यहाँ पे टू एक्स बराबर ग्यारह, उसके बाद इस माइनस सात वाई को बराबर, इस बराबर के इस तरफ लेकर आए तो प्लस सात वाई हो गया। उसके बाद यहाँ पे दो है, टू एक्स है, तो यहाँ पे एक्स बराबर हम निकाला दो गुणे में है तो बराबर के इस तरफ आने पे क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। तो ग्यारह प्लस सात वाई बटे दो, इसे हमने क्या मान लिया, समीकरण तीन मान लिया। ठीक, समीकरण तीन हमने मान लिया। अब यहाँ पे समीकरण तीन का जो तीन में जो एक्स का मान आया है उसे हमने दोस्तों समीकरण किसमें रख दिया, समीकरण दो में रख दिया। ठीक है, समीकरण दो में रखा। समीकरण दो हमारा ये रहा, समीकरण दो six x minus twenty one y is equal is equal thirty three है। ठीक है, अब इसमें हमने क्या रखा दोस्तों, एक्स का मान रख दिया, ये हमारा एक्स का मान है, इसे यहाँ पर हमने रख दिया। ठीक, इसे एक्स की जगह रख दिया, तो सिक्स का सिक्स हो गया हमारा, एक्स का मान ग्यारह प्लस सात वाई बटे दो है यहाँ पे, ये देखिए।
उसके बाद माइनस इक्कीस वाई बराबर तैंतीस, ठीक है। अब यहाँ पर हमने दो से दो का दो, दो तीन छः, छः को कटा दिया, ठीक है। दो से छः में भाग दे दिया तो तीन आ गया हमारा। तीन का अब, अब कोष्टक के अंदर जो संख्या है हमारा ग्यारह प्लस सात वाई में गुणा कर दिया, ग्यारह तीन तैंतीस हो गया हमारा। उसके बाद तीन का सात में गुणा किया तो कितना हो गया, सात त्रिक इक्कीस वाई, और यहाँ पे माइनस इक्कीस वाई बराबर तैंतीस हमारा। तो यहाँ पे बीजी गुणांक को एक तरफ कर लिया हमने, तैंतीस तैंतीस को एक तरफ कर लिया, और उसके बाद अंकीय गुणांक इक्कीस वाई प्लस इक्कीस वाई, यहाँ पे इक्कीस होगा दोस्तों, ठीक है। इक्कीस वाई को यहाँ पे लिख दिया, यहाँ पे प्लस इक्कीस वाई और माइनस इक्कीस वाई से कैंसिल हो गया, बराबर के उस तरफ तैंतीस प्लस और माइनस तैंतीस कैंसिल हो गया, तो हमें प्राप्त कितना हुआ आंसर, जीरो बराबर जीरो। अगर दोस्तों रैखिक समीकरण में इस तरह के सवाल आ जाते हैं तो उन्हें हम दोस्तों ये नोट्स लिखेंगे, दिए गए जो पहले कंडीशन दिए गए थे उनके अनुसार दोस्तों क्या हो जाएगा, अतः कथन असत्य है इसलिए दिए गए रैखिक समीकरण के अनंत हल होंगे, ठीक है। अगर दोस्तों इसमें किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपके डाउट को क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए देखते हैं दोस्तों प्रश्नावली 3.1 के नंबर चार वाले सवाल को किस तरह से सॉल्व करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.